हे गाइस, आज हम लोग बात करने वाले हैं india के facts के बारे में या फिर india से रिलेटेड facts के बारे में। हम लोग इसके पहले बात करेंगे india की हिस्ट्री के facts के बारे में और उसके बाद बात करेंगे नॉर्मल facts के बारे में। और यह वो सारे facts रहेंगे जो कि मैक्सिमम लोगों को नहीं पता है। और एक और बात कि हम लोग कोई भी एक स्टोरी बना के india के बारे में नहीं बताएंगे, तो इसमें बहुत सारे facts होने वाले हैं। और इसके साथ ही जो लोग हमारे वीडियोज को देखते हैं उनमें से सिर्फ 7% लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखा है, तो बाकी बचे हुए लोगों को भी अगर हमारा वीडियो पसंद आता है तो Indian Squad को सब्सक्राइब कर देना। और साथ ही इस लिस्ट में से बहुत सारे facts भी आएंगे जो कि आप लोगों को पहले से पता होगा, बट इसमें से बहुत सारे facts हैं जो कि आप लोगों को नहीं पता होगा। तो बस india के facts के बारे में जानने के लिए बस ये वीडियो को आखिरी तक देखते रहना। सबसे पहले बात करते हैं india के हिस्टोरिकल facts के बारे में। india ने पिछले 10,000 सालों में किसी भी कंट्रीज पे इन्वेड नहीं किया है या फिर हमला नहीं किया है। india में एक आर्यभट्ट नाम के मैथमेटिशियन थे जिन्होंने जीरो का इन्वेंशन किया था और जीरो का इन्वेंशन india में ही हुआ था। india के पहली यूनिवर्सिटी तक्षशिला, इसको 700 BC में बनाया गया था और यह वर्ल्ड की भी सबसे पहली यूनिवर्सिटी थी जिसमें कि मोर देन 10,500 स्टूडेंट्स लगभग 60 सब्जेक्ट्स का नॉलेज लेने आते थे। और इसके साथ ही यूनिवर्सिटी ऑफ नालंदा या फिर नालंदा यूनिवर्सिटी को 4th century BC में बनाया गया था और यह यूनिवर्सिटी एंशिएंट india की एजुकेशन फील्ड में सबसे बड़ी अचीवमेंट थी। संस्कृत को mother of all European language के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि जितने भी यूरोपियन लैंग्वेजेस हैं उनकी शुरुआत संस्कृत से ही हुई है। और जुलाई 1987 में फॉर्ब्स मैगजीन के एक रिपोर्ट में यह बताया गया था कि जो संस्कृत लैंग्वेज है वो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के लिए सबसे सुटेबल लैंग्वेज है या फिर संस्कृत मोस्ट सुटेबल लैंग्वेज है कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के लिए। और वैसे तो india में भी बहुत ज़्यादा पॉवर्टी है और बहुत सारे लोग गरीब भी हैं। और यूनाइटेड नेशन यूनिवर्सिटी बताती है india के लगभग 60% लोग यानी कि लगभग 812 मिलियन लोग पॉवर्टी लाइन से नीचे रहते हैं। बट फिर भी अर्ली 17th century में india में ब्रिटिश इन्वेजन के पहले india अर्थ की सबसे रिचेस्ट कंट्री थी। बहुत सारे एस्ट्रोनॉमर्स की माने तो अर्थ को लगभग 365.25 डेज लगते हैं सन का एक चक्कर लगाने में। बट यही चीज india के भास्कराचार्य ने 5th century में ये बात कैलकुलेट कर ली थी और उन्होंने भी ये सेम बात बताई थी कि अर्थ को लगभग 365.25 डेज लगते हैं सन का एक चक्कर लगाने में, फिर सन का एक ऑर्बिट कंप्लीट करने में। india के एक फेमस मैथमेटिशियन बुद्धियाना ने पाई की वैल्यू को सबसे पहले कैलकुलेट किया था और उन्होंने पाइथागोरस थ्योरम का कंसेप्ट बताया था और उन्होंने इस चीज को 6th century में डिस्कवर्ड किया था यूरोपियन मैथमेटिशियन से सालों पहले। अलजेब्रा, ट्रिग्नोमेट्री और कैलकुलस तीनों के तीनों india से आते हैं। जीमोलॉजिकल इंस्टीट्यूशन ऑफ अमेरिका की माने तो 1896 से पहले india पूरे वर्ल्ड में इकलौती सोर्स थी डायमंड, यानी कि लोगों को 1896 से पहले सिर्फ india से ही डायमंड मिल सकता था और मिलता था। सबसे पहला डैम और सबसे पहला रिजर्वर सौराष्ट्र में बनाया गया था। चेस, जिसको हिंदी में शतरंज के नाम से भी जाना जाता है, इसको भी india में ही बनाया गया था।
There are no pieces that can interpose or block the queen from checking the king.
क्या आपको पता है कि फादर ऑफ सर्जरी किसको कहा जाता है? तो फादर ऑफ सर्जरी कहा जाता है सुश्रुता को। यह एक indian फिजिशियन थे और यह india में 2600 पहले के हेल्थ साइंटिस्ट थे जिन्होंने बहुत सारे कॉम्प्लिकेटेड सर्जरीज की थी। और india के हिस्टोरिकल फैक्ट्स के बारे में एक आखिरी फैक्ट, प्लेस वैल्यू सिस्टम और डेसिमल सिस्टम दोनों को india में डेवलप किया गया था और वो भी 100 BC में। अब बात करते हैं india के जो करंट फैक्ट्स हैं या फिर वो सारे फैक्ट्स जो कि करंटली अभी india से रिलेटेड हैं या फिर जो करंट india से रिलेटेड हैं वो सारे फैक्ट्स के बारे में पहले बात करते हैं। india वर्ल्ड की लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है, 7th largest country है और वर्ल्ड की one of the most ancient civilization में से एक है। जो स्नेक्स एंड लैडर का जो गेम है, मतलब वो गेम जो आप अपने स्क्रीन सामने देख सकते हैं, इस 18th century के एक पोएट संत ज्ञानदेव ने ही इन्वेंट किया था और वो भी india में। वर्ल्ड की हाईएस्ट क्रिकेट ग्राउंड यह हिमाचल प्रदेश के चाइल नाम के एक जगह पे है। इसको 1893 में बनाया गया था और यह सी लेवल से 2444 मीटर्स ऊपर है। india में वर्ल्ड की सबसे largest number of post office है। और एक और बात की india में एक फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस भी है और यह फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस श्रीनगर के डल लेक में है, जिसको कि अगस्त 2011 में चालू किया गया था। india में सबसे बड़ी एम्प्लॉयर है वो है इंडियन रेलवे, जो कि लगभग 1 मिलियन से ऊपर लोगों को एम्प्लॉयमेंट दी हुई है। जो आर्ट ऑफ नेविगेशन या फिर नेविगेटिंग है यह रिवर सिंध से आती है, इसको 6000 इयर्स पहले ही बना लिया गया था। और यह जो वर्ड नेविगेशन इसको संस्कृत वर्ड नौगत से डिराइव किया जाता है। और जो एनेस्थीसिया है यानी कि जो नम करने का या फिर जो सुन्न करने का जो प्रोसेस होता है, यह एंशिएंट india की एक मेडिसिन है जो कि बहुत पहले से यूज की जाती थी और इस चीज के बारे में बहुत सारे एंशिएंट indian टेक्स्ट में भी देखा गया है। वर्ल्ड की 4 रिलीजन्स जो कि है हिंदुइज्म, बुद्धिज्म, जैनिज्म और सिखिज्म, ये चारों रिलीजन india में ही ओरिजिनेट हुए हैं, जिसको कि वर्ल्ड की लगभग 25% पॉपुलेशन फॉलो करती है। जैनिज्म को लगभग 600 BC में और बुद्धिज्म को लगभग 500 BC में बनाया गया था। वर्ल्ड की जो सबसे लार्जेस्ट रिलीजियस बिल्डिंग है उसका नाम है अंकोर वाट और इसको कंबोडिया में 11th century में बनाया गया था। सिखिज्म की शुरुआत पंजाब के अमृतसर से हुई थी, जहाँ पे गोल्डन टेम्पल है और इस सिटी को बनाया गया था 1577 में। वर्ल्ड की सबसे ओल्डेस्ट सिटी है वो india में है और उसका नाम है वाराणसी या फिर बनारस। ये एक india की सबसे ज्यादा एंशिएंट सिटी है और यहाँ पे लॉर्ड बुद्धा भी 500 BC में आए थे। मार्शल आर्ट्स को सबसे पहले india में ही बनाया गया था और इसके बाद पूरे एशिया में या फिर पूरे वर्ल्ड में इसको बुद्धिस्ट लोगों ने या फिर बुद्धिज्म फॉलो करने वाले लोगों ने पूरे वर्ल्ड में इसको स्प्रेड किया।
Head kick. Speed difference. Yeah. Wow, he tried a crescent kick on him. Anderson. Oh, my, he got hit. Looking to finish it. It is all.
और जैसे कि आप लोग योगा को तो जानते ही होंगे और योगा क्या है वो भी जानते होंगे, तो योगा की शुरुआत भी india में ही हुई है और यह india में लगभग 5000 ईयर्स है।
फिर बाएं पैर आगे, फिर दाहिना आगे, फिर दोनों हाथ ऊपर।
कुंभ मेला की जो गैदरिंग है उसको स्पेस से भी देखा जा सकता है। 2011 की जो कुंभ मेला थी इसमें लगभग 75 मिलियन लोग आए थे और यह गैदरिंग इतनी बड़ी थी कि इसको स्पेस से भी देखा जा सकता था।
In the world. It only happens every 6 years, but lately it has gathered more and more people. So
world की जो सबसे वेटेस्ट इनहेबिटेड प्लेस है वो है मौसनराम। यह मेघालय के खासी हिल्स पे एक विलेज है जिसका नाम है मौसनराम। यह पूरे वर्ल्ड की एक ऐसी प्लेस है जहाँ पे एवरेज रेनफॉल वर्ल्ड में सबसे हाईएस्ट होता है। और इसके साथ ही चेरापूंजी जो कि मेघालय की एक दूसरी पार्ट है, यह 1861 में सबसे ज्यादा रेनफॉल होने के वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल है। बांद्रा वर्ली सी लिंक जो कि मुंबई की एक ब्रिज है, इसमें इतने सारे स्टील वायर्स यूज किए गए हैं जो कि अर्थ के सर्कमफ्रेंस के बराबर है। शैम्पू को भी india में इन्वेंट किया गया था और यह वो शैम्पू नहीं थी जो कि आज आप अभी यूज करते हैं। उस टाइम इसको हर्ब्स और दूसरे चीजों से मिला के बनाया जाता था। और जो वर्ड है शैम्पू, ये संस्कृत वर्ड चंपू यानी कि मसाज से आती है। india की जो नेशनल कबड्डी टीम है वो कबड्डी की सारे वर्ल्ड कप चैंपियनशिप जीते हुए हैं, चाहे वो india की मेंस कबड्डी टीम हो या फिर india की वीमेंस कबड्डी टीम हो, इन्होंने आज तक कभी भी कबड्डी चैंपियनशिप में नहीं हारे हैं। मून पे सबसे पहले पानी का जो डिस्कवरी किया गया था वो भी india ने किया था। सितंबर 2009 में india के इसरो के चंद्रयान 1 ने यह डिटेक्ट किया था कि मून पे पानी है। स्विट्जरलैंड में जो साइंस डे मनाया जाता है वो india के एक्स प्रेसिडेंट APJ Abdul Kalam को डेडिकेट किया गया है। स्विट्जरलैंड में 2006 में APJ Abdul Kalam 26 मई 2006 को स्विट्जरलैंड विजिट किया था और उन्होंने APJ Abdul Kalam के आने की खुशी में 26 मई को साइंस डे के नाम पर रख दिया। india के जो पहले प्रेसिडेंट थे यानी कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, यह अपने सैलरी के सिर्फ 50% ही सैलरी लेते थे और बाकी सब नहीं लेते थे। और उन्होंने अपने 12 साल के टेन्योर पूरा करने के बाद उन्होंने अपने पूरे लाइफ टाइम की जो सैलरी थी उन्होंने सिर्फ 25% ही ली है और उस टाइम प्रेसिडेंट की सैलरी सिर्फ 10,000 हुआ करती थी। india का जो सबसे पहले रॉकेट था, यह रॉकेट इतनी छोटी और इतनी हल्की थी कि इसको साइकिल से तिरुवनंतपुरम केरला के लॉन्चिंग स्टेशन पर ले जाया गया था। केरला में एक ऐसा स्पा है जो कि सिर्फ एलिफेंट्स के लिए है और इसमें एलिफेंट्स को साफ किया जाता है, मसाज दिया जाता है और उनको खाना भी दिया जाता है। india वर्ल्ड की second largest English speaking country है आफ्टर USA और india में लगभग 10% लोग यानी कि लगभग 125 मिलियन लोग इंग्लिश बोलते हैं।
अरे बाबूजी, ऐसी इंग्लिश आवे that I can leave अंग्रेज behind. You see sir, I can talk English, I can walk English, I can laugh English because English is a very funny language.
India एक इकलौती ऐसी कंट्री है जिसके 23% से लेकर 37% तक लोग वेजिटेरियन है, यानी कि india के लगभग 400 मिलियन लोग वेजिटेरियन है। india वर्ल्ड की लार्जेस्ट मिल्क प्रोड्यूसर है। इसके पहले यूरोपियन यूनियन नंबर 1 पे था, बट 2014 में india ने यूरोपियन यूनियन को ओवरटुक किया और india में पर ईयर अभी लगभग 132.4 मिलियन टन मिल्क प्रोड्यूस होते हैं। india वो पहली कंट्री थी जिन्होंने शुगर या फिर चीनी को बनाया और india वो पहली कंट्री थी जिसको कि शुगर कैन के जो शुगर जूस है वो एक्सट्रैक्ट करके प्यूरिफाई करने की जो टेक्निक है सबसे पहले डेवलप की और बहुत सारे कंट्रीज ये सारे मेथड्स india से सीख कर अपने कंट्रीज में इम्प्लीमेंट किए हैं।
ह्यूमन कैलकुलेटर या फिर शकुंतला देवी, इनको the human calculator के नाम से जाना जाता था और इनको यह नाम तब दिया गया जब इन्होंने दो 13 डिजिट के नंबर्स को मल्टीप्लाई किया था, जिनको कि एकदम रैंडमली पिक किए गए थे और इन्होंने अपना आंसर लगभग 28 सेकंड्स में दिए थे, जो कि आंसर एकदम सही था।
10081928. Here is the answer. 1 2 1 4 0 6 2 6 4 4 3 6 2 3 2. That's my answer. What does the five set have to say? Correct?
Yes.
Thank you very much.
World की जो सबसे हाईएस्ट रेल ब्रिज है यह भी india में ही है और इसका नाम है चिनाब ब्रिज, जो कि जम्मू का चिनाब रिवर या फिर चिनाब रिवर के ऊपर बनाया गया है और यह सी लेवल से लगभग 1178 फीट ऊपर है। और यह फैक्ट तो मैक्सिमम सब लोगों को पता ही होती है कि वर्ल्ड के लगभग 70% स्पाइसेस india से ही आती है। वर्ल्ड टॉलेस्ट स्टैचू है वो india में है, जो कि है सरदार वल्लभ भाई पटेल का, और यह 600 फीट यानी कि 182 मीटर के आसपास की हाइट है इसकी। तो यही थे india के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट और interesting facts. तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। अगर आपके पास कुछ सजेशन है तो कमेंट करके बता सकते हो और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर दबा देना।